Hi everyone, very good morning. तो देखिए आज की जो रेसिपी ये एक ऐसी रेसिपी है जो लगभग सभी को पसंद है। घर में पार्टी हो या कोई फंक्शन हो या फेस्टिवल हो या कोई ओकेज़न हो, ये रेसिपी तो डेफिनेटली हम लोग बनाते हैं और सब लोग खुश होकर के खाते हैं। रेस्टोरेंट का ये, होटल का ये, ढाबा का ये, आज आपकी जो ये रेसिपी है matar paneer की रेसिपी सबसे बेहतरीन बनेगी और सब लोग उंगलियाँ चाट करके खाएंगे और बार बार आपसे पूछेंगे ये किसने बनाई है। यकीन नहीं होता है तो चलिए साथ में मिल के बनाते हैं। तो यहाँ मैंने लिया अढ़ाई सौ ग्राम पनीर और उसको छोटे छोटे पीसेस में क्यूब शेप का मैंने उसे काट लिया है। उसके बाद जो भी इस सब्जी में डलाएगा matar paneer की रेसिपी में, मैंने यहाँ सारा सामान निकाल लिया है। यहाँ मैंने 200 ग्राम के आसपास हरा मटर लिया, आप चाहे तो पीला वाला भी मटर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ मैंने एक छोटे साइज़ का प्याज को चॉप कर लिया, थोड़ा सा धनिया पत्ती ली हूँ, यहाँ दो बड़े साइज़ का प्याज ले ली हूँ। उसके बाद यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को छोटे छोटे पीसेस में काट ली हूँ, चार से पाँच हरी मिर्ची ले ली हूँ। यहाँ मैंने आधा छोटा चम्मच जीरा लिया, थोड़ा सा गरम मसाला लिया, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, तीन से चार मैंने तेज पत्ते का टुकड़ा ले लिया है। और यहाँ मैंने दो बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया और मैं सरसों तेल का यूज़ कर रही हूँ, आप कोई सा भी कुकिंग तेल का यूज़ कर सकते हैं। पहले मैं यह दो बड़े साइज़ के प्याज को मिक्सी में फाइन पेस्ट बना लूँगी, पहले फटाफट बना लेते हैं। देखिए इस तरह से रेसिपी को फॉलो करिएगा मेरे स्टाइल में, तो आज की जो रेसिपी आप लोग को ना matar paneer की रेस्टोरेंट को भी पीछे छोड़ देगी, बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन बनेगी। तो यहाँ मैंने कढ़ाई चढ़ा लिया है, कढ़ाई प्रॉपर हीट हो गया है। उसके बाद मैं यहाँ सौ एम एल के आसपास तेल डाल दूँगी, छः बड़े चम्मच तेल मैंने यूज़ किया है। पहले मैं पनीर को फ्राई कर लूँगी। पनीर को फ्राई करने से होता क्या है कि एक तो सॉफ्ट पनीर हमारा हो जाता है, उसके बाद दूसरा कलर भी अच्छा लगता है दिखने में और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए यहाँ थोड़ी देर के लिए मैं पनीर को फ्राई कर लूँगी, एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। इस तरह से रेसिपी को फॉलो करिएगा तो सच में बहुत ही बेहतरीन बनेगी आपकी आज matar paneer की रेसिपी। यकीन नहीं है तो आप लोग एक बार घर में ट्राई करिएगा, उसके बाद फिर मुझे Comment करके बताइएगा कि कैसा बना है। तो यहाँ देखिए मैंने थोड़ी देर के लिए पनीर को फ्राई कर लिया, कलर चेंज हो गया। अब मैं इसको निकाल लूँगी, बिल्कुल ऐसा ही फ्राई करना है। उसके बाद ये बचे हुए तेल में ही आज हम matar paneer बनाएंगे। तो यहाँ पे आधा छोटा चम्मच मैं जीरा डालूँगी। उसके बाद यहाँ मैंने लिया एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची लिया है, चार से पाँच लौंग लिया और थोड़ा सा दालचीनी लिया है। और यहाँ तीन से चार मैंने तेज पत्ते ले लिया है। इन सबको एक बार चला लेंगे। उसके बाद यहाँ एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज को चॉप कर लिया है। अब इनको डाल करके गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा लाल नहीं करिएगा, सिर्फ गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा। तो इतना ही आप लोग को फ्राई करना है ये प्याज को। तो यहाँ देखिए प्याज थोड़ा फ्राई हो गया है। तो अब हम इसमें अपने सारे मसाले डालेंगे। मसाला में मैंने एक चम्मच लिया मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। और उसके बाद दो बड़े चम्मच मैंने ले लिया है यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन सबको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लूँगी, एक से दो बार इसे चला लेंगे, इतना फ्राई कर लेंगे।
इसी टाइम पे मैं यहाँ पे जो प्याज का पेस्ट तैयार की थी उसको भी ऐड कर लूँगी। आप चाहे तो मसालों के साथ साथ में भी ऐड करके फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने प्याज का डाल दिया है। अब थोड़ी देर के लिए इसे भी भूनेंगे। एक से दो बार चलाएँगे इसे, इतना इसको फ्राई कर लेंगे अभी। तो देखिए प्याज का पेस्ट डालने से क्या होता है ना कि पनीर का जो थिकनेस है करी का, वो दिखने में बहुत अच्छा लगता है। आप चाहे तो सारे प्याज को चॉप करके भी फ्राई कर सकते हैं। तो इस टाइम पे मैं यहाँ पे टमाटर को डाल दूँगी। आप चाहे तो टमाटर की प्यूरी भी ऐड कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और यहाँ मैंने चार से पाँच हरी मिर्च ले ली हूँ। आपको देखिए जितना तीखा पसंद है आप उसी हिसाब से अपना तीखा रख लीजिएगा। तो यहाँ मैंने देखिए एक चम्मच मिर्च पाउडर भी डाला था और यहाँ तीन से चार मैंने हरी मिर्च भी डाली है। अब इन सबको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। इतना फ्राई करेंगे कि देखिए मसाले की क्वांटिटी कम हो जानी चाहिए और मसाले की कलर भी चेंज हो जानी चाहिए। देखिए यहाँ मसाले की क्वांटिटी बहुत काफ़ी कम हो गई है और कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है। तो इस टाइम पे हम सारे मटर को डाल करके थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। एक से दो मिनट के लिए मटर को भी फ्राई कर लेंगे। देखिए Matar paneer एक ऐसी रेसिपी है जो हम लोग रेगुलर तो नहीं बनाते हैं, कभी खास ओकेज़न होता है या फिर कभी मन हुआ खाने के लिए तो इसको बनाते हैं। तो क्यों ना हम लोग इसे टेस्टी बनाएँ ताकि घर वाले खुश होकर के इंजॉय करें इस रेसिपी को और घर वाले हमारी तारीफ़ करें। तारीफ़ सुनना किसको पसंद नहीं आता है। तो देखिए यहाँ पे मटर और मसाले मैंने काफ़ी अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे अढ़ाई सौ एम एल के आसपास मैं पानी यूज़ कर रही हूँ। आपको जितनी थिकनेस करी पसंद है आप उतना पानी क्वांटिटी में ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे सारे पनीर को ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो पनीर को मसालों के साथ भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन पनीर को मैंने स्टार्टिंग में फ्राई कर लिया था तो वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो मैं इस टाइम पे सारे पनीर को अभी डाल लूँगी। उसके बाद इसे चलाना बिल्कुल भी नहीं है, बस बस इसे डाल लेना है और उसके बाद इसको तो मैंने सारे पनीर को डाल दिया है, देख सकते हैं। है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा धनिया पत्ती का यूज़ कर रही हूँ। धनिया पत्ती टोटल ऑप्शनल है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप लोग के पास नहीं है या ना डालना चाहे तो आप यहाँ पे धनिया पत्ती को स्किप कर सकते हैं। अब इसे हम ढक करके थोड़ी देर के लिए पकने देते हैं, चार से पाँच मिनट काफ़ी है। तो यहाँ देखिए थोड़ा देर पकने दिया था, अब हम इसको चेक करके देखते हैं। तो ये लीजिए बन के रेडी हो गया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है यहाँ पे। तो ये लीजिए होटल से भी टेस्टी matar paneer की रेसिपी। इसे पूरी के साथ या पुलाव के साथ या चावल के साथ एंजॉय करें, खुद भी खाएं, घर वालों को खिलाएं। रेसिपी देख ही लिया होगा, अच्छी लगी होगी तो Comment कर दीजिएगा, Like कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी लाऊंगी और आप लोगों से शेयर करूंगी। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.